हेलो एवरिवन सभी सिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार आपके अपने योट्यूब चैनल लेट्स स्टाड़ी विद वंधना अगर्वाल में आपका हार्तिक स्वागत है साथियों निस्ठा का प्रसिक्षन समाप्त हो चुका है और अब शुरुवात हो गई है निस्ठा पर आधारित ओनलाइन परिक्षा की यानि कि वो परिक्षा जिसके आधार पर आपको निस्ठा प्रसिक्षन का अंतिम प्रमान पत्र जारी किया जाएगा कि आपने निस्ठा के पूरे 18 मॉडूल्स को कम्पलीट कर लिया है तो निस्ठा प्रसिक्षर पर आधारित पहली ओनलाइन परिक्षा संपन हुई है वारान सी जिले में इसमें कुल 30 प्रस्ण पूछे गए थे और आज की वीडियो में हम उन 30 प्रस्णों को देखेंगे जो इस परिक्षा में पूछे गए थे तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए और आप भी जानिए कि वो ऐसे कौन से 30 प्रस्ण थे जो इस परिक्षा में पूछे गए तो वीडियो पसंद आए तो करपिया लाइक करें और अपने जादा से जादा सिक्षक साथियों के साथ भी से शेयर करें ताकि वो भी इसका लाब उठा सकें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो करपिया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल नोटिफिकेशन को अन कर दें ताकि मेरे अन्य आने वाले वीडियो जो इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन से भरे हुए होते हैं वो आपको आसानी से और एक ही प्लेटफॉर पर प्राप्त हो सके तो आईए देखते हैं आज का वीडियो तो देखिए साथियो जो इसमें पहला प्रशन पूछा गया था वो था दीख्षा का फुल फॉर्म क्या है तो देखिए डिजिटल इंफास्ट्रक्चर फोर नौलिज शेरिंग डिजिटल इंफॉर्मेशन फो नौलिज शेरिंग डिल्इ इंफॉर्मेशन फोर नौलिज शेरिंग या फिर ओनली अफोर पॉर्टल नेम तो इसका जो फोस्ट ओप्षन है डिजिटल इंफास्ट्रॉप्चर फोर नौलिजॉल शेरिंग यह बिलकुल सही है अब आम देखते हैं नेक्स्ट ग्वेशन त तो ये हो गया हमारा second question अब हम next question देखते हैं हमारे देश में अब तक कुल कितनी रास्टिय सिक्षा नीती बनी है तो देखी हमारे देश में जो पहली सिक्षा नीती बनी थी वो 1968 में बनी थी दूसरी सिक्षा नीती हमारी जो बनी थी वो बनी थी 1986 में और तीसरी आप सभी जानते हैं जो आईए 2020 में यानि कि कुल हमारे हाँ पे जो तीन रास्टिय सिक्षा नीती हैं वो अभी तक बनी है तो इसकी संदर्चना क्या है आप सभी जानते हैं तो 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 यानि कि हमारा लास्ट वाला ओप्शन बिलकुल सही है अब हम देखेंगे next question बच्चों की सुरक्षा के लिए child help line number क्या है तो देखें बच्चों की जब आपने training की होगी तो उसमें भी आपने देखा होगा बच्चों की help line के लिए जो child help line number है बच्चों की सुरक्षा के लिए वो है 1098 next question है पॉसको का full form क्या है तो ये आपने जो अभी जो training की है निस्ठाकी उसी के अंदर से एक question पूछा गया है और जो इसका सही answer है वो क्या है protection of children from sexual offenses पॉसको की full form next question है तनाव को दूर किया जा सकता है संगीत सुनकर योग और व्यायाम द्वारा या other तो संगीत सुनकर भी किया जा सकता है और योग और व्यायाम द्वारा भी किया जा सकता है तो यहाँ पर एक fourth option में था दोनो जो की यहाँ पर PDF बनाते में skip हो गया है तो इसका सही answer आएगा दोनो बच्चो को डाटना हिंसा है तो यह question पूछा भी गया था training के दोरान कि यह सत्य है या असत्य है तो यह बिल्कुल सही है बच्चो को डाटना भी हिंसा की श्रेणी में ही आता है जेंडर एक सामाजिक वरगी करण है जबकि sex एक जैविक वरगी करण है यह सत्य है या असत्य है तो यह बिल्कुल सही है यह सत्य है जेंडर एक सामाजिक वरगी करण होता है जबकि जो sex है वो एक जैविक वरगी करण है जल संसादनों में पीने योग्ये और नापीने योग्ये दोनों जल होते हैं तो ये बिल्कुल सही है पीने योग्य जल हो या चाहे ना पीने योग्य जल हो दोनों ही जल संसांदरों में काउंट किये जाते हैं दक्षिन अक्षांस के रूप में जाना जाता है तो देखिए 23.5 डिग्री दक्षिन अक्षांस के रूप में जाना जाता है तो देखिए जब हम अपनी प्रत्वी को एक गोल आकार में देखते हैं तो इस प्रत्वी को दो बराबर भागों में बाटने वाली रेखा को हम कहत विशूवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा जब हम इसको 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांस में देखते हैं तो हम इसको कहते हैं करक रेखा लेकिन जब इसके नीचे हम 23.5 डिग्री दक्षिन अक्षांस को देखते हैं तो उसको हम जानते हैं मकर रेखा के रूप में तो इस बच्चे व्यस्क के साथ परस पर समबात से शीखते हैं यह सत्य है या असत्य है एक आउसकार देने की बाते scratching वह कीश्य सपरसपर व宋 से अवश्य सीखते हैं तो हम जिस प्रकार बच्चों के साथ समवाद करते हैं उससे वो सीखते हैं तो यह बिल्कुल सत्य है बच्चा कौन है किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अनुसार बच्चा कौन है 18 वर्स से कम आयू का कोई भी महिला या मतलब कोई भी लड़की या लड़ बिल्कुल इजी क्वेश्चन है आप सभी अच्छे से जानते हैं 6-14 वर्स के बच्चे निशुल केवम अनिवारिय बाल सिख्षा दिकार अदिनियम 2009 के अंतरगत आते हैं उच्च प्रात्मिक इस्तर पर आरंबिक परिक्षन में कुल कितने प्रश्न होंगे तो देखिए प्रात्मिक इस्तर की बात करते हैं सिर्फ प्रात्मिक इस्तर की तो यहां पर वो होते हैं 15 क्वेश्चन तो यह भी आप देख लीजिए उच्च प्रात्मिक इस्तर पर 25 और प्रात्मिक इस्तर पर 15 शैक्षिक ब्रहमन एक तकनीक है तो ध्यानाकर्षर में जो 18 तकनीक दी इसमें हमारा experience L से होती है language P से होते है picture और S से होते है हमारे symbol तो E का मतलब हो गया इसमें experience अब बात करते है इरेक की next question में पूछा गया है इरेक में C का क्या आशे है तो E का मतलब यहां पर क्या है हमारा, sorry, C का पूछा है तो E रेक में C का जो मतलब है वो होता है consolidation यानि की समेकन या फिर हम कह सकते हैं निशकार्स next question है कक्षा 4 में गनित का प्रेढ़ना लक्षे है तो कक्षा 4 में गनित का प्रेढ़ना लक्षे क्या है गुणा के 75% प्रसनों को सही से हल कर लेते हैं जबकि कक्षा 5 में हो जाएगा ये भाग के 75% को सही हल करना ये हो जाएगा कक्षा 5 के लिए लेकिन कक्षा 4 के लिए पूछा है तो गुणा के 75% प्रसनों को सही हल कर पाना कक्षा 4 का गड़ित का प्रेढ़ना लक्षे है next question है प्रेढ़ना तालिका का प्रियोग किया जाएगा तो अब ही प्रेढ़ना तालिका का प्रियोग कहां पे किया जाएगा बच्चों की अधिगम संप्राप्ती को दर्जिक करने में यानि कि जो बच्चों ने जिस कौन से लेवल को प्राप्त कर लिया है हम प्रेण तालिका के द्वारा ही प्राप्त मतलब पता कर पाएंगे सहस्पुस्तिका में शामिल हैं तो सहस्पुस्तिका आप सबके स्कूल में आ गई होगी तो सहस्पुस्तिका में दी हुई है कहानी एवं कविताएं आधार सिला किर्यान वयन संदर्शिका बताती है तो आधार सिला किर्यान वयन संदर्शिका में किसके बारे में दिया हुआ है दैनिक शिक्षन योजना के बारे में व्यायाम कक्षा के संचालन के बारे में या बच्चों की प्रेगती के बारे में विशेवस्तू को इस्थाई रूप से लगाना या कक्षा कक्ष को चित्रों से सजा देना तो लिखित सम्रद माहौल बनाने में जो उप्यूक्त होता है वो होता है विशेवस्तू को समय समय पर बदलते रहना नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् बनाने के लिए नेक्स क्वेश्शन है सिक्षण अधिगम सामगरी ऐसी हो जो आकर्शक हो आकर्शकों को तता सीखने में मदद करें सिख्षक के द्वारा बनाए गया कुछ भी तो भई सिक्षण अधिगम सामगरी आकर्शक भी होनी चाहिए और उससे बच्चे खुश ना अध्यापक उत्तर दे रहे हो या फिर बच्चे बोल रहे हो और अध्यापक देख रहे हो तो एक अच्छी कक्षक कब होगी जब बच्चे प्रशन कर रहे हो और अध्यापक उत्तर दे रहे हो यानि कि इतना बढ़िया कक्षा का माहल सबसे बढ़िया कक्षा का माहल तभी मा का कारिये है सहयोगात्मक परियवेक्षन करना ना तो इनका कारिये है निरिक्षन करना और नहीं अनुश्रवन करना तो इनका कारिये क्या है सहयोगात्मक परियवेक्षन करना अब हम नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन देखेंगे थर्टी क्वेश्चन यह पूचा गया था एक आधर्ष या अपेक्षित सिक्षर अधिगम प्रकरिया में टीचर टॉक टाइम होना चाहिए तो भई टीचर का टॉक टाइम कितना होना चाहिए एक आधर्ष सिक्षर अधिगम प्रकरिया में तो इसका सही आंसर होगा 20% 20% सिख्षक का टॉक टाइम हो और 80% उसमें बच्चे इन्वाल हो तब ही वो एक आधर्ष सिख्षर अधिगम प्रक्रिया कहलाईगी तो साथियों ये थे वो 30 प्रशन जो वारांसी जिले में पहली ओनलाइन परिक्षा जो हुई है निस्ठा पर आधारित उस पर आधारित थे तो आपको वीडियो कैसी लगी कि रप्या कमेंट करके अवश्य बताएं धन्यवाद